Welcome to the world of GK, GK Sansar.
नमस्कार दोस्तों, GK Sansar में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको रीट यानी राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा 2017 का जो विज्ञप्ति जारी हुआ है उसके बारे में पूरी डिटेल में बताने वाला हूं, पूरा ब्यौरा बताने वाला हूं कि किस तरह से आपको फॉर्म फिल करना है, कब फॉर्म की शुरुआत होगी, कब अंतिम तिथि है फॉर्म अप्लाई करने का और कौन लोग एलिजिबल हैं, क्या इसका syllabus होगा, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप GK Sansar पे नए हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन पे क्लिक करने से आपको लेटेस्ट वीडियो की NOTIFICATION मिल जाएगी और आप सभी वीडियो देख पाओगे, क्योंकि हमारे चैनल पे टेट स्पेशली बहुत से इंडिविजुअल वीडियो और आपको हर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है, जहां की हर टेट EXAM में जो पूछे जाते हैं प्रश्न वो उसमें शामिल किया गया है। और जब आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देखते हैं आखिर विज्ञप्ति में कहा क्या गया है। तो देखिए, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी REET 2017 जो है आपको जारी कर दिया गया है और विज्ञप्ति संख्या जो है वो है जीरो एक बटा दो हज़ार सत्रह। तो राज्य सरकार के आदेशानुसार राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा के आयोजन के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान AJMER को अस्थायी नोडल एजेंसी नियुक्त किया गया है। जो इस बार का टीटी होगा यानी रीट होगा वह आपका AJMER इस बार EXAM को ऑर्गेनाइज करेगा, ठीक है, उसी के अंडर इस बार परीक्षा होगी। यह परीक्षा ग्यारह दो दो हज़ार आठ को निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर आयोजित होगी, यानी जो परीक्षा का डेट रखा गया है वह है ग्यारह दो दो हज़ार अठारह, यानी कि ग्यारह फरवरी 2018 को आपका पेपर होगा, जिसकी आवेदन प्रक्रिया, पात्रता मापदंड, ऑनलाइन आवेदन के चरण निम्नानुसार हैं। तो देखिए, अब कार्यक्रम की बात करें तो वेबसाइट पे ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो तिथि होगी वह दिनांक छः ग्यारह दो हज़ार सत्रह से तीस ग्यारह दो हज़ार सत्रह रात्रि बारह बजे तक होगा। आपको फॉर्म भरने का जो डेट दिया गया है वह छः नवंबर से शुरू होगा और जो अंतिम तिथि है वो है तीस नवंबर 2017। चालान मुद्रित कर निर्धारित बैंकों की शाखा पर शुल्क जमा कराने की अंतिम तिथि जो होगी वह होगी छः ग्यारह दो हज़ार सत्रह से लेके सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार सत्रह तक, ठीक है। आपको सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार सत्रह तक अपना चालान को बैंक से करवा लेना है।
और वेबसाइट से प्रवेश पत्र जो डाउनलोड होगा यानी एडमिट कार्ड जो डाउनलोड होगा वह आपका होगा एक दो दो हज़ार अट्ठारह से, यानी कि एक फरवरी 2018 से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेगा। परीक्षा की तिथि देखिए जो यहाँ पे दिया गया है ग्यारह दो दो हज़ार अठारह, और परीक्षा समय जो होगा जो द्वितीय स्तर का होगा यानी कि सिक्स टू एट का होगा वह मॉर्निंग में होगा दस से बारह तीस तक, और जो प्राथमिक स्तर का होगा वह होगा अपराह्न यानी कि ढाई बजे से शाम के पाँच बजे तक। ठीक है, तो ये रहा आपका शॉर्ट NOTIFICATION जो कि आपको जानना चाहिए था। अब हम जानते हैं कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं, क्या मापदंड हैं, सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। तो देखिए, चलिए हम देखते हैं कि जो सामान्य सूचना है कि राज्य सरकार के आदेशानुसार राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा REET 2017 का आयोजन माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान AJMER द्वारा किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जो होगी वह राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा REET 2017 के लिए आवेदन ऑनलाइन पत्र वेबसाइट, जो वेबसाइट होगा वो होगा H T T P slash Raj edu board dot Rajasthan dot gov dot in slash REET दो हज़ार सत्रह पर भरे जाएंगे। इसे भरने हेतु अभ्यर्थी निर्धारित तिथियों में वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन पत्र भरें। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए अनुदेश व प्रपत्र उक्त वेबसाइट पर उपलब्ध होंगे। ऑनलाइन के अतिरिक्त किसी भी प्रकार से किया गया आवेदन कार्यालय द्वारा स्वीकार नहीं होगा। अभ्यर्थी को सर्वप्रथम नाम, पिता का नाम, माता का नाम, परीक्षा का स्तर, मोबाइल नंबर अंकित कर संबंधित बैंक ऑनलाइन भुगतान का चुनाव कर चालान अथवा अभ्यर्थी डेबिट कार्ड के माध्यम से परीक्षा शुल्क जमा कर सकते हैं। तत्पश्चात बैंक से शुल्क का सत्यापन वेरिफिकेशन होने के पश्चात ही अभ्यर्थी अपना परीक्षा आवेदन भर सकेगा। अब आइए परीक्षा शुल्क की बात करते हैं कि पेपर जो होगा उसके लिए एप्लीकेशन फ़ी कितना होगा। तो आवेदक अपनी पात्रता के अनुरूप निम्नानुसार परीक्षा शुल्क निर्धारित बैंकों के माध्यम से चालान अथवा डेबिट कार्ड से जमा कराएंगे। जो प्रथम स्तर यानी या फिर द्वितीय स्तर जो एक पेपर के लिए जो फॉर्म डालेंगे, यानी अगर आप वन टू फाइव डालते हैं या फिर सिक्स टू एट डालते हैं, अगर कोई एक डालते हैं तो आपको जो फी लगेगा वो लगेगा पाँच सौ पचास रुपये। और अगर आप दोनों डालते हैं पेपर वन और पेपर टू के लिए तो आपको सात सौ पचास रुपये देने होंगे। यहाँ पे देखिए जो महत्वपूर्ण चीज़ें बताई गई हैं, जो अभ्यर्थी पूर्व में आयोजित RTET 2011, RTET 2012 और REET 2015 परीक्षा उत्तीर्ण हैं, अगर वे चाहते हैं कि अपना परिणाम अच्छा और बेहतर करें तो नियमानुसार REET 2017 में आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप 11, 12 और 15 में परीक्षा दिए हैं और आपका मार्क्स कम है और आप चाहते हैं कि 2017 में हम मार्क्स और अच्छा करें, बेहतर करें, तो आप 2017 में पेपर दे सकते हैं।
रीट एवं RTET परीक्षा का स्तर समान है, अतः यदि कोई अभ्यर्थी RTET तथा रीट दोनों परीक्षा उत्तीर्ण करता है तो उसके द्वारा उत्तीर्ण सभी परीक्षाओं में सर्वोच्च परिणाम का लाभ प्राप्त कर सकेगा। और जो यहाँ नोट टू में दिया है, ये भी काफी महत्वपूर्ण है। अभ्यर्थी शुल्क जमा कराने से पूर्व यह सुनिश्चित कर ले कि वे इस विज्ञप्ति के अनुच्छेद तीन के अनुसार निर्धारित मापदंडों के आधार पर आवेदन का पात्र है। यदि बिना जांच किए शुल्क जमा कराया जाता है तो इसे वापस नहीं लौटाया जा सकेगा। तो आप याद रखना कि अगर आप फॉर्म भर रहे हो तो सबसे पहले अनुच्छेद तीन को अच्छे से पढ़ लेना। अगर आप मानदंड जो है अगर उसे फुलफिल करते हो तभी आप फॉर्म भरें, नहीं तो जो आप पैसा जमा करेंगे वो आपका पैसा वापस नहीं होगा। और जो यहाँ पे नोट टू में सेकेंड पॉइंट है कि ऑनलाइन आवेदन में सुविधा हेतु आवेदक आवेदन पत्र का प्रारूप वेबसाइट जो आपका है H T T P slash Raj edu board dot Rajasthan dot gov dot in slash REET 2017 से डाउनलोड कर लें और उसे ऑनलाइन आवेदन से पूर्व हाथ से भर लें। आवेदक अपना ऑनलाइन आवेदन पत्र अंतिम रूप यानी फाइनल सबमिशन से भरने से पूर्व उसकी प्रविष्टियों की पुनः जांच कर आश्वस्त हो ले कि सभी प्रविष्टियां जो हैं वह सही सही भरी गई हैं। प्रविष्टियों के सही होने के संबंध में साइबर कैफे, कियोस्क और कंप्यूटर एजेंसी पर निर्भर नहीं रहें। ठीक है, कहा गया है कि जो भी फॉर्म है उसका सैंपल आप पहले से कर लें और फॉर्म आप खुद फिल कर लें, जिससे कि आप पता चले कि आपके जो क्वेश्चन जो जो वहाँ पे आपको एप्लीकेशन में भरने थे वह गलत नहीं हो। साइबर कैफे की गलती की वजह से आप ना भुगतें, इस वजह से पहले आप स्वयं जांच लें कि जो आपके डेटा आपने फीड किया है वह सही है या नहीं है। थर्ड नंबर कहा गया है कि अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र भरने के पश्चात परीक्षा आवेदन पत्र अंतिम संप्रेषण यानी फाइनल सबमिशन के पूर्व परीक्षार्थी को डाटा में ऑनलाइन संशोधन का एक अवसर प्रदान किया जाएगा। अगर आप फॉर्म डालते हैं, इन केस अगर कोई उसमें त्रुटि हो जाती है, कुछ गलत हो जाता है, तो आपको एक मौका दिया जाएगा सुधार करने के लिए। तत्पश्चात किसी प्रकार के संशोधन की अनुमति नहीं दी जाएगी, बस एक बार आपको दिया जाएगा, उसके बाद अगर कोई गलती होती है तो आपको फॉर्म में सुधार का कोई मौका नहीं मिलेगा। फिर देखिए REET 2017 में बैठने के लिए जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यताएं हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, वो क्या है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है जो लोग डालना चाहते हैं इस फॉर्म को। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 की धारा 23 की उपधारा 1 के अंतर्गत राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की अधिसूचना दिनांक 23 अगस्त 2010 सपठित उनतीस जुलाई 2011 के संशोधित मापदंडानुसार वह मान उच्च न्यायालय माननीय उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार एवं राज्य सरकार द्वारा प्रदत्त निर्देशानुसार राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा 2017 में सम्मिलित होने हेतु योग्यताएं एवं न्यूनतम अंक प्रतिशत विभिन्न वर्गों के लिए निम्नानुसार होंगे। तो देखिए, अगर पेपर वन भरते हैं आप, यानी कक्षा एक से पाँच तक के लिए, तो इसका जो शिक्षकों की पात्रता परीक्षा के लिए जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यताएँ होगी वह क्या होगा? न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, दो वर्ष का जो डिप्लोमा होता है या जिस नाम से भी जाना जाता हो, ऐसा नहीं है कि एक ही नाम से जाना जाता है, बहुत सारे दिवसीय द्विवर्षीय डिप्लोमा जो होते हैं बहुत से नाम से जाना जाता है, में उत्तीर्ण हो या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत हो, या तो आप पास आउट होने चाहिए या फिर अपीयरिंग वाले भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। या फिर न्यूनतम 45 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, जिस नाम से भी जाना जाता हो, में उत्तीर्ण या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत जो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानक और क्रियाविधि विनियम 2002 के अनुसार प्राप्त किया गया हो, वो भी एलिजिबल होंगे। या फिर न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र स्नातक यानी बी एल एड में उत्तीर्ण या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत छात्र भी इसके लिए एप्लीकेबल होंगे, एलिजिबल होंगे। या फिर न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा विशेष शिक्षा में उत्तीर्ण या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के भी अध्ययनरत छात्र इसके लिए एलिजिबल होंगे। स्नातक एवं प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा चाहे जिस नाम से भी जाना जाता हो में उत्तीर्ण या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत छात्र भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। देखिए यहाँ पे एक स्पष्टीकरण दिया गया है कि उपरोक्त शैक्षिक प्रशैक्षिक योग्यताओं में बिंदु ए, बी, सी व ई सामान्य शिक्षक तथा बिंदु डी जो है, बिंदु डी जो है वह विशेष शिक्षक पद हेतु होगी। देखिए यहाँ पे 3.2 जो है उसमें कहा गया है कि कक्षा छह से आठ यानी कि द्वितीय स्तर के शिक्षकों की पात्रता परीक्षा के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यताएँ इस प्रकार होंगी। हमने पहले पेपर वन के लिए जो, जो आपका था स्तर एक उसके लिए किया, अब स्तर दो में सिक्स टू एट के लिए क्या क्या इसके चाहिए क्वालिफिकेशन। देखिए स्नातक और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा जिस नाम से भी जाना जाता हो में उत्तीर्ण हो या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत छात्र इसके लिए एलिजिबल होंगे। या फिर न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय स्नातक यानी बीएड में उत्तीर्ण या दो वर्षीय बीएड कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत छात्र भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। या फिर न्यूनतम 45 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय स्नातक बीएड में उत्तीर्ण या दो वर्षीय बीएड कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत जो इस संबंध में समय समय पर जारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानक और क्रियाविधि विनियम के अनुसार प्राप्त किया गया है, वह भी एलिजिबल होंगे।
या फिर न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षक शास्त्र स्नातक बीएलएड के में उत्तीर्ण या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत छात्र भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है, और है कि न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं चार वर्षीय स्नातक एड या बीएड बीएससी एड में उत्तीर्ण या इस कोर्स के अंतिम वर्ष के अध्ययनरत छात्र भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। और जो एफ है कि न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक एवं एक वर्षीय बीएड विशेष शिक्षा में उत्तीर्ण या एक वर्षीय बीएड विशेष शिक्षा कोर्स में अध्ययनरत छात्र भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। और देखिए यहाँ स्पष्टीकरण दिया है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि उपरोक्त शैक्षिक प्रशैक्षिक योग्यताओं में बिंदु ए से ई सामान्य शिक्षक और जो बिंदु एफ है यानी कि ये जो आपका है यह विशेष शिक्षक पद हेतु होगी। अब देखिए यहाँ पे है कि अध्यापक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा डिग्री पाठ्यक्रम जो होगा इसके बारे में कहा गया है कि इस अधिसूचना के संदर्भ में केवल राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त अध्यापक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा डिग्री पाठ्यक्रम मान्य होगा। शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा विशेष शिक्षा और बीएड विशेष शिक्षा के लिए केवल भारतीय पुनर्वास परिषद यानी आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम मान्य होगा। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि आरसीआई द्वारा विशेष शिक्षा के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम मान्य होगा, परंतु पाठ्यक्रम की अवधि व अध्यापन हेतु योग्यता एनसीटीई द्वारा निर्धारित अनुसार ही मान्य होगी। और जो विशेष अनिवार्य प्रशिक्षण है उसके बारे में कहा गया है वह व्यक्ति जिसने डीएड विशेष शिक्षा अथवा बीएड विशेष शिक्षा उत्तीर्ण की हो, नियुक्ति के बाद प्रारंभिक शिक्षा में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा पद्धत छह महीने का विशेष प्रशिक्षण प्राप्त करना आवश्यक होगा। फिर है कि किसी भी शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों में अध्ययनरत व्यक्तियों के संबंध में स्पष्टीकरण। राज्य सरकार द्वारा दिनांक 23 मार्च 2011 को जारी स्पष्टीकरण के अनुसार जो व्यक्ति एनसीटीई एंड आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स में अध्ययनरत है वह एनसीटीई द्वारा जारी 23 अगस्त 2010 सपठित उनतीस सात दो हज़ार ग्यारह के अधिसूचना अनुसार न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता रखते हैं तो REET 2017 में REET 2017 में बैठने के पात्र हैं। किंतु उपरोक्त अध्ययनरत अभ्यर्थी राज्य सरकार द्वारा भर्ती के लिए तभी पात्र होंगे जबकि उन्होंने उपरोक्त शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स REET 2017 परीक्षा का परिणाम जारी होने तक उत्तीर्ण कर लिया हो। ठीक है, जब तक रीट का परीक्षा जो है उसका रिजल्ट आ जाता है तब तक आपको उत्तीर्ण कर लिया होना होगा।
फिर है माननीय राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर द्वारा एसबी सिविल रीट याचिका संख्या उनचालीस सौ चौंसठ बटा दो हज़ार ग्यारह सुशील सोमपुरा व अन्य बनाम राज्य सरकार व अन्य के पारित निर्णय दिनांक बीस पाँच दो हज़ार ग्यारह के क्रम में राजस्थान सरकार के पत्र क्रमांक F seven one E E plan दो हज़ार ग्यारह दिनांक सत्रह जून दो हज़ार ग्यारह एवं सोलह नौ दो हज़ार तेरह में प्रदत्त निर्देशानुसार REET 2017 के लिए आवेदन करने हेतु निम्नानुसार अभ्यर्थियों की भी पात्र होंगे। ठीक है, कुछ और स्पेशल लोग इसके लिए पात्र होंगे जो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई के अधिसूचना उनतीस नौ दो हज़ार सत्रह के जारी होने से पहले शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों में प्रवेश लिया था, उन्हें सीनियर सेकेंडरी यानी टेन प्लस टू या समकक्ष स्नातक स्तर या समकक्ष परीक्षा में न्यूनतम प्रतिशत प्राप्त करने प्राप्त होने की बाध्यता नहीं है। जम्मू एंड कश्मीर से उक्त अवधि से पूर्व शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम प्रतिशत प्राप्त होने की कोई बाध्यता नहीं होगी। जो बाहर से भी जो आपका बीएड किए हैं वो भी एलिजिबल होंगे। ऐसे सभी अभ्यर्थी जिन्होंने राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई की अधिसूचना दिनांक सत्ताईस नौ दो हज़ार सात के जारी होने के बाद तथा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई की अधिसूचना दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार नौ जारी होने के बीच की अवधि में शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों में प्रवेश लिया था, उनके लिए senior secondary ten plus two या समकक्ष स्नातक स्तर या समकक्ष पर कोर्स अथवा जम्मू एंड कश्मीर से उक्त अवधि में शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 45 प्रतिशत प्राप्त होने की अनिवार्यता उक्तानुसार हो, ही होगी। 45 प्रतिशत लाने होंगे या आपके पास हैं तभी आप एलिजिबल होंगे अगर जम्मू एंड कश्मीर से आपने किया है। इसके समकक्ष परीक्षा में न्यूनतम 45 प्रतिशत प्राप्तांक होने की बाध्यता लागू होगी। ऐसे सभी अभ्यर्थी जिन्होंने राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई की अधिसूचना दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार नौ जारी होने के बाद शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों में प्रवेश लिया है, उनके लिए senior secondary ten plus two या समकक्ष स्नातक स्तर का समकक्ष परीक्षा में न्यूनतम 50 प्रतिशत प्राप्तांक की बाध्यता आवश्यक होगी। जम्मू एंड कश्मीर से उक्त तिथि के बाद शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 50 प्रतिशत प्राप्त करने की अनिवार्यता उक्तानुसार ही लागू होगी। जो अभ्यर्थी इकतीस आठ दो हज़ार नौ जारी होने के बाद अगर प्रवेश लिए हैं तो उनके लिए जो न्यूनतम रखा गया है वो 50 प्रतिशत लागू रहेगा। फिर कहा गया कि राजस्थान सरकार के आदेशानुसार 914 दस पारा प्रासी सिद्धि भर्ती दस पार्ट दिनांक चार चार दो हज़ार ग्यारह के अनुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, विशेष योग्यजन, विधवा व परित्यक्ता महिला अभ्यर्थियों हेतु शैक्षणिक योग्यताओं सीनियर सेकेंडरी और ग्रेजुएशन में निर्धारित न्यूनतम प्रतिशत प्राप्तांकों में पाँच प्रतिशत की छूट दे होगी। उन लोगों के लिए पाँच प्रतिशत की छूट है।
और देखिए यहाँ पे जो है कहा गया है कि एनसीटी की अधिसूचना दिनांक 29 जुलाई 2011 के अनुसार भाषा के अध्यापक, सामाजिक अध्ययन, गणित, विज्ञान आदि के अध्यापकों के संबंध में इस अधिसूचना में निर्धारित न्यूनतम योग्यता मानदंड जो होंगे, मापदंड जो होंगे, वो लागू होंगे। विद्यार्थी मित्र, शिक्षाकर्मी, राजीव स्वर्ण जयंती पाठशालाओं में कार्यरत पारा टीचर्स, मदरसा पारा टीचर्स के संबंध में यहाँ यह स्पष्ट किया जाता है कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई अधिसूचना दिनांक 23 अगस्त 2010 सपठित 29 जुलाई 2011 में के संशोधित मापदंडानुसार शिक्षक पात्रता परीक्षा में इस श्रेणियों के संबंधित व्यक्तियों को किसी प्रकार की छूट नहीं दी गई है। अर्थात इन श्रेणियों के सभी व्यक्तियों को अध्यापक पद पर नियुक्त हो, होने हेतु राजस्थान अध्यापक पद पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करना अनिवार्य है। अतः ऐसे श्रेणी के व्यक्ति यदि उक्तानुसार पात्रता रखते हैं तो REET 2017 में बैठने हेतु ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पे बात करते हैं कि विषय वस्तु की अगर बात करें structure and content of REET 2017 तो यहाँ पे कहा गया परीक्षा पाठ्यक्रम जो होगा वह प्रथम स्तर का कक्षा एक से पांचवी तक के अधिकतम अंक जो होंगे डेढ़ सौ होंगे और समय जो होगा वो ढाई घंटे का होगा। और इसमें पूछा जाएगा कौन कौन से क्वेश्चन खंड एक में आएगा, बाल विकास एवं शिक्षण विधियाँ, जिसमें कि तीन, तीस आपको बहुविकल्पी प्रश्न होंगे और तीस अंक दिया जाएगा। और खंड टू में भाषा एक होगा जिसमें हिंदी, अंग्रेज़ी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी और गुजराती का आप चयन कर सकते हैं, जिसमें तीस क्वेश्चन होगा, तीस मार्क्स का। और भाषा एक का चयन आवेदन पत्र में अंकित भाषा सूची में से ही किया जाना आवश्यक है। इस भाग में वही भाषा होगी जो शिक्षण माध्यम की भाषा है, जिसका चयन ऑनलाइन आवेदन में अंकित किया है। और खंड टू की बात करें तो इसमें कहा गया है कि भाषा टू में हिंदी, अंग्रेज़ी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी और गुजराती आप चुन सकते हैं और इसमें भी तीस प्रश्न होंगे, तीस मार्क्स के। भाषा टू का चयन आवेदन पत्र के अंकित भाषा सूची में से ही किया जाना आवश्यक है, जिसका चयन ऑनलाइन आवेदन में अंकित किया है, किंतु यह भाषा एक से भिन्न होगी। अगर एक में आपने हिंदी लिया है तो भाषा टू में आप हिंदी नहीं ले सकते, या तो आप अंग्रेज़ी लेंगे, संस्कृत लेंगे, उर्दू, सिंधी, पंजाबी, गुजराती जो भी आपको लेना है ले सकते हैं, लेकिन जो पेपर वन या भाषा वन में जो आप चूज़ किए हैं वो आप भाषा टू के तौर पे नहीं ले सकते। खंड फोर में कहा गया है जी गणित आएगा जिसको तीस मार्क्स का होगा, तीस प्रश्न होंगे, और खंड फाइव में पर्यावरण अध्ययन से तीस प्रश्न पूछा जाएगा, तीस मार्क्स का। और देखिए अगर प्रश्नों का स्तर और प्रकृति की बात करें तो इसमें कहा गया है कि बाल विकास एवं शिक्षण विधियाँ प्रश्न पत्र के छह से ग्यारह वर्ष तक की आयु के बच्चों के पठन एवं पाठन के स्तर से संबंधित शैक्षणिक मनोविज्ञान विद्यार्थियों के विविध मानसिक स्तर पर उनकी आवश्यकता, उनकी अंतःक्रिया तथा अच्छे शिक्षण के गुण एवं विशेषता आदि के बारे में समझ को परखने वाले प्रश्न पूछे जाएँगे। और भाषा वन के तहत जो पूछा जाएगा उसमें प्रश्न पत्र में आवेदन भरते समय अंकित भाषा से संबंधित निपुणता की जाँच हेतु प्रश्न पूछे जाएँगे, जिसे जिसे उसने आवेदन पत्र में दर्शाया है। और भाषा टू में क्या होगा, भाषा टू का चयन आवेदन पत्र के अंकित भाषा सूची में से ही किया जाएगा।
आवश्यक है उसने आवेदन पत्र में दर्शाया, किंतु यह भाषा एक से भिन्न होगी और इस प्रश्न पत्र में भाषा टू की सामान्य समझ, संप्रेषण तथा उसकी बोधन क्षमता की परख हेतु प्रश्न पूछे जाएँगे। और जो गणित होगा तथा पर्यावरण अध्ययन, इसमें क्या होगा कि प्रश्नों में संकल्पना, समस्या निवारण क्षमता तथा विषय के अध्यापन कौशल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे। बहुविकल्प प्रश्नों का मापदंड जो होगा कक्षा एक से पांच तक के राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पर होगा, लेकिन प्रश्नों का कठिनाई स्तर जो होगा वो सेकेंडरी कक्षा यानी दस तक का होगा। ठीक है, आपको जो एक से पांच तक होगा उसमें लेवल टेन तक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। प्रश्न पत्र का भाषा माध्यम जो होगा वह भाषा विषयों को छोड़कर हिंदी एवं अंग्रेजी में द्विभाषीय होगा। अब वहीं अगर हम सिक्स टू एट के लिए बात करें तो इसमें भी डेढ़ सौ अंक के प्रश्न होंगे और ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा। इसमें खंड एक में बाल विकास एवं शिक्षण विधियां से तीस प्रश्न पूछे जाएँगे, तीस मार्क्स के। और खंड टू में जो भाषा एक है उसमें हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी और गुजराती से कोई आप एक चूज कर सकते हैं। इससे आपको तीस प्रश्न पूछे जाएँगे, तीस मार्क्स के। और भाषा एक में जो आपका एप्लीकेशन में आपने दिया है वही आपका होगा, ठीक है। और भाषा टू की बात करें तो आप जो भाषा वन में आप चूज किए हैं उसको छोड़कर कोई और, जैसे अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी, गुजराती कोई भी आप कर सकते हैं, बशर्ते कि पेपर वन यानी भाषा वन और भाषा टू एक नहीं होगा। तीस बहु विकल्पीय प्रश्न होंगे तीस मार्क्स के। और इसमें खंड फोर में जो आएगा वो गणित एवं विज्ञान के शिक्षण हेतु शिक्षक का यहाँ पे टेस्ट होगा। इसमें गणित एवं विज्ञान से साठ बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे साठ मार्क्स के। और जो सामाजिक अध्ययन के शिक्षक बनना चाहते हैं उनके लिए सामाजिक अध्ययन विषय होगा, साठ बहुविकल्पीय प्रश्न होगा साठ मार्क्स का, ठीक है। और आइए देखते हैं आगे, या फिर अन्य विषय के जो शिक्षक बनना चाहते हैं वह साठ प्रश्न उनके होंगे साठ अंक के, ठीक है। और प्रश्नों का स्तर और प्रकृति की बात करें तो इसमें बाल विकास एवं शिक्षण विधियां प्रश्न पत्र में ग्यारह से चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों के पठन एवं पाठन के स्तर से संबंधित शैक्षणिक मनोविज्ञान, विद्यार्थियों के विविध मानसिक स्तर, उनकी आवश्यकता, उनकी अंतर्क्रिया तथा अच्छे शिक्षक के गुण एवं विशेषता आदि के बारे में समझ को परखने वाले प्रश्न पूछे जाएँगे। भाषा एक में जो पूछा जाएगा उसमें क्या होगा कि आवेदन भरते समय जो आप भाषा अंकित करेंगे उससे संबंधित निपुणता की जांच हेतु प्रश्न पूछे जाएँगे। और भाषा टू में भी वही होगा जो कि आप भरेंगे उससे संबंधित आपको संप्रेषण, सामान्य समझ और बोधन क्षमता की परख हेतु आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे। गणित और विज्ञान की बात करें या सामाजिक अध्ययन की तो उससे जुड़े हुए संकल्पना, समस्या निवारण क्षमता तथा विषय के अध्यापन कौशल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे। और राज्य सरकार द्वारा निर्धारित कक्षा छह से आठ तक के गणित एवं विज्ञान विषय के समान अनुपात में तीस प्रश्न गणित विषय से और तीस प्रश्न विज्ञान विषय से पूछे जाएँगे। और सामाजिक अध्ययन के तीस प्रश्न जो होंगे पाठ्यानुसार प्रश्न पूछे जाएँगे। और बहुविकल्प प्रश्न का जो मापदंड होगा वो कक्षा छह से लेकर आठ तक के राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम के आधार पर होगा, लेकिन प्रश्नों का कठिनाई स्तर जो होगा वो सीनियर सेकेंडरी यानी कक्षा ट्वेल्व तक का होगा।
प्रश्न पत्र की भाषा जो होगी वो दोनों भाषा में होगी, सिर्फ भाषा विषय को छोड़कर हिंदी और अंग्रेजी में आपका द्विभाषीय आपका प्रश्न पत्र होगा। देखिए तो परीक्षा प्रक्रिया का आयोजन जो है तो आपको पहले ही बता दिया कि परीक्षा जो होगा ग्यारह फरवरी को होगा। टाइम जो है था वो भी मैं बता दिया हूँ, ठीक है। और ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने प्रथम स्तर व द्वितीय स्तर दोनों परीक्षा के लिए आवेदन किया है उन्हें दोनों परीक्षाओं की निर्धारित समय पर परीक्षा देनी होगी। किसी भी अभ्यर्थी को संबंधित परीक्षा की निर्धारित अवधि समाप्त होने से पूर्व परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं होगी। देखिए और जो एडमिट कार्ड होगा रीट का कार्यालय द्वारा प्रवेश पत्र यानी कि Raj edu board dot Rajasthan dot gov dot in dot REET दो हज़ार सत्रह वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। इस बाबत सूचना समाचार पत्र एवं वेबसाइट के माध्यम से भी जारी की जाएगी और उपलब्ध संसाधनों के आधार पर प्रवेश प्रवेश पत्र जो होगा उस संबंधी सूचना ईमेल अथवा मोबाइल नंबर पर संदेश से भेजी जा सकती है। अभ्यर्थी प्रवेश पत्र वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इस हेतु आवेदन पत्र तथा चालान की प्रति सुरक्षित रखें। डाक द्वारा प्रवेश पत्र नहीं भेजे जाएंगे। परीक्षा केंद्र पर परीक्षा प्रारंभ होने के आधा घंटा पूर्व आवश्यक रूप से पहुंचकर स्थान ग्रहण कर ले। परीक्षा प्रारंभ होने के पश्चात किसी भी परीक्षार्थी को किसी भी परिस्थिति में प्रवेशाज्ञा नहीं दी जाएगी। परीक्षा में श्रुत लेखक के संबंध में आवश्यक निर्देश बोर्ड ने वेबसाइट पर देखे। वेबसाइट पर आप देख सकते हैं। प्रश्न पत्र का जो व्यवस्था होगा वह क्या होगा। प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर जो बुकलेट होगा प्राप्त कर भली भांति अवलोकन पश्चात यह सुनिश्चित कर लें कि उनके सभी पृष्ठ पूर्ण हैं, कोई भी पृष्ठ क्षतिग्रस्त नहीं है तथा प्रश्नों के क्रमांक सही क्रम में है। क्षतिग्रस्त त्रुटिपूर्ण क्वेश्चन पेपर बुकलेट को परीक्षा प्रारंभ होने के 10 मिनट तक बदला पहले आप बदलवा लें। प्रवेश जो हो जाएगा उसके बाद आपको नहीं बदला जाएगा। 10 मिनट के अंदर अगर आपका क्वेश्चन में कुछ फॉल्ट है तो आप बदल सकते हैं। पर प्रश्न पत्र पुस्तिका के सभी प्रश्न बहुविकल्पीय यानी मल्टीपल चॉइस होंगे। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के चार विकल्प ए बी सी डी होगा के रूप में, जिसमें एक आपको सही उत्तर का चयन करना है और इस परीक्षा में निगेटिव मार्किंग नहीं है। प्रश्न पत्र पुस्तिका में 150 प्रश्न होंगे। खंड वार प्रश्नों की संख्या जो होगी अनुच्छेद चार के अनुसार होगी। प्रत्येक प्रश्न का एक अंक निर्धारित है। स्तर प्रथम की बात करें तो इसमें आपको अनुच्छेद 4.1 के अनुसार पांच खंडों में आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा और द्वितीय स्तर में देखा जाए तो इसमें अनुच्छेद 4.2 के अनुसार चार खंडों में आपको प्रश्न विभाजित होंगे और उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। प्रवेश जब आपको परीक्षा जब हो जाएगा तो परीक्षा समाप्त होने के बाद परीक्षार्थी अपनी प्रश्न पत्र पुस्तिका अपने साथ ले जा सकेंगे, यानी कि क्वेश्चन ले जाने की आपको इसमें छूट दी गई है। और उत्तर पत्रक ओएमआर सीट व्यवस्था होगी। परीक्षार्थियों को प्रश्नों के उत्तर ओएमआर सीट में प्रश्नों के सही विकल्प के रूप में अंकित करने होंगे। ओएमआर सीट प्राप्त कर सुनिश्चित कर लें कि वह स्पष्ट रूप से मुद्रित है और उसका क्रमांक भी स्पष्ट मुद्रित है। क्षतिग्रस्त त्रुटिपूर्ण ओएमआर सीट परीक्षा प्रारंभ होने के 10 मिनट तक बदलवा लें। इसके पश्चात कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी समय के रहते हुए आपको स्वयं उठानी है। और अगर आपका कुछ उसमें होता है, अगर आप 10 मिनट के अंदर नहीं चेंज करवाते तो आप उसके लिए स्वयं जिम्मेदार होंगे।
ओएमआर सीट जो होगा, उत्तर पत्र दो प्रतियाँ की व्यवस्था की गई है। ओएमआर सीट की दो प्रतियाँ में होगी जो एक दूसरे के ऊपर जुड़ी होंगी। इसके ऊपर वाली प्रति ओरिजिनल कॉपी तथा उसके नीचे वाली प्रति पर कैंडिडेट कॉपी मुद्रित होगा। इन दोनों प्रतियों के बीच यद्यपि कोई कार्बन पेपर नहीं होगा, किंतु इस इनके बीच रासायनिक पदार्थ होने के कारण अभ्यर्थी मूल प्रति में जो भी कुछ अंकित करेगा वह उनके नीचे अभ्यर्थी प्रति में भी स्वतः अंकित हो जाएगा। परीक्षा समाप्ति उपरांत दोनों प्रतियाँ को वीक्षक यानी इन्विजिलेटर की निगरानी में छिद्रित छिद्रित रेखा से मोड़कर अलग किया जाएगा। अभ्यर्थी प्रति को अभ्यर्थी को दिया जाएगा और मूल प्रति वीक्षक यानी इन्विजिलेटर को सुपुर्द करनी होगी। देखिए, इसमें दो ओएमआर सीट जो होगा उसके ऊपर आपका ओरिजिनल होगा, उसके नीचे एक आपका कार्बन कॉपी होगा, उसमें कार्बन नहीं लगा होगा, लेकिन वहाँ पे आपको जो भी आंसर आप ऊपर में डार्क करेंगे, जो भी सर्किल आप रंगेंगे, उसके नीचे आपका वो डार्क हो जाएगा और वो जो नीचे वाला जो कॉपी होगा, कैंडिडेट कॉपी, वो आपको मिल जाएगा, आप लेकर घर आ सकते हैं। इसमें विशेष सावधानी जो बरतनी है कि अभ्यर्थी उत्तर देते समय ओएमआर सीट की मूल प्रति तथा अभ्यर्थी प्रति को अलग अलग करने की कोशिश ना करें। स्तर प्रथम परीक्षा हेतु प्रश्न पत्र पाँच खंडों में विभक्त होगी। इसके प्रत्येक खंड के तीस प्रश्न, कुल डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, जबकि स्तर द्वितीय परीक्षा हेतु प्रश्न पत्र चार खंडों में विभक्त होंगे, जिनमें कुल प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ होगी और दोनों स्तर की परीक्षा की प्रश्न पत्र खंड एक में तीस प्रश्न होंगे, जो अनिवार्य रूप से करने हैं। द्वितीय या तृतीय खंड भाषा के वैकल्पिक खंड होंगे, जिनमें तीस तीस प्रश्न होंगे। परीक्षार्थी भाषा के खंड का चयन करते समय ध्यान रखें कि वे उसी भाषा में प्रश्न अनिवार्य रूप से हल करें जिस भाषा में उन्होंने आवेदन पत्र भरते समय अंकित किया है। और स्तर द्वितीय की परीक्षा की बात करें तो इसमें प्रश्न पत्र में चतुर्थ खंड जो कि वैकल्पिक खंड है, इसमें गणित एवं विज्ञान विषय के शिक्षकों के लिए है, जबकि खंड चार जो है ब, उसमें सामाजिक अध्ययन विषय के शिक्षकों के लिए है। इन विषयों के अलावा अन्य विषय के शिक्षक के लिए इन दोनों खंडों यानी अ और ब में से किसी एक का चयन कर सकते हैं। इस खंड में साठ प्रश्न हल करने होंगे। परीक्षार्थी उसी खंड का चयन करें जिसका आवेदन भरते समय उल्लेख किया है। ठीक है, परीक्षार्थी संबंधित प्रश्न के सही उत्तर का चयन ओएमआर सीट में सही उत्तर वाले गोले के नीचे का नीले और काले बॉल पेन से सावधानी पूर्वक पूरा गहरा करें। एक प्रश्न के उत्तर के लिए एक ही गोले को गहरा करें। एक से अधिक गोले अन्यत्र या पास में बनाए गए गोले को गहरा करने पर उत्तर गलत माना जाएगा। ओएमआर सीट पर कहीं भी किसी भी प्रकार का रफ कार्य या कोई चिन्ह अंकित नहीं करें। और जो देखिए जो दिया गया है यहाँ पे, वो कहा गया है क्या कि देखिए यहाँ है आपके स्क्रीन पे, देखिए यहाँ पे न्यूनतम जो है आपका मैंने बता दिया कि राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट में उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम 60 प्रतिशत उत्तीर्णांक यानी मिनिमम पासिंग मार्क्स होगा। ठीक है, आप 60 परसेंट जब मार्क्स लाएँगे तभी आप पास कहलाएँगे। और राज्य सरकार के राजपत्र क्रमांक F seven triple E plan दो हज़ार ग्यारह दिनांक उनतीस आठ दो हज़ार बारह के अनुसार अनुसूचित क्षेत्रों यानी कि शेड्यूल एरिया के अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम छत्तीस प्रतिशत उत्तीर्णांक अर्जित करना अनिवार्य है।
आपको जो अनुसूचित जाति हैं, शेड्यूल एरिया से बिलोंग करते हैं, उनके लिए 36 प्रतिशत लाना है। और कुछ आवश्यक निर्देश जो हैं वह आपके हैं। पूर्व में RTET या रीट उत्तीर्ण परीक्षार्थी चाहे तो REET 2017 परीक्षा हेतु आवेदन कर सकता है। परीक्षार्थी को संपर्क हेतु मोबाइल नंबर तथा ईमेल आईडी देना आवश्यक है और ओएमआर सीट की रीचेकिंग या रीअसेसमेंट और स्क्रूटनी का प्रावधान नहीं है। इस संबंध में कोई आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। याद रखिएगा, इसमें कोई रीचेकिंग नहीं होगा, रीअसेसमेंट नहीं होगा, स्क्रूटनी भी इसमें नहीं होगी। तो आपको पेपर देते समय बहुत सावधानी बरतनी है और इसमें गलती नहीं करनी है। परीक्षा समाप्ति के पश्चात परीक्षार्थी चाहे तो प्रश्न पत्र से संबंधित अपनी परिवेदना बहत्तर घंटे में H T T P slash Raj edu board dot Rajasthan dot gov dot in slash REET दो हज़ार सत्रह पर दिए गए लिंक के माध्यम से रीट कार्यालय को भेज सकता है। और परीक्षा परिणाम तैयार करने से पूर्व प्रश्न में उत्तर रीट वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे, यानी आंसर की अपलोड कर दिया जाएगा। तत्पश्चात परीक्षार्थी बहत्तर घंटे में अपनी आपत्ति दिए गए लिंक पर दर्ज कर सकते हैं। उसके बाद रीट कार्यालय को भेजा जाएगा। रात्रि बारह बजे के बाद लिंक निष्क्रिय हो जाएगा, अतः अंतिम दिनांक का इंतजार किए बिना समय सीमा के अंदर आवेदन करें। आवेदकों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पर उपलब्ध कराई गई सूचना के आधार पर ही इस परीक्षा में सम्मिलित होने की प्रोविजनल रूप से अनुमति प्रदान की जाएगी तथा उनके द्वारा प्रस्तुत दस्तावेजों की वैधता की जांच की गई है। अतः इस संबंध में पात्रता संबंधी समस्त उत्तरदायित्व स्वयं आवेदक का होगा। फिर देखिए, कहा गया कि केंद्रीय या किसी राज्य की टेट अथवा राजस्थान की RTET या रीट परीक्षा से वंचित किए गए आवेदक जिनके वंचित डेवर होने की अवधि या आवेदक पत्र प्राप्ति की अंतिम दिनांक तक समाप्त नहीं हुई है तो इस परीक्षा में वे आवेदन नहीं कर सकते हैं। और कानूनी विवाद के संबंध में स्पष्टीकरण दिया गया है कि सभी विवादों के लिए न्यायिक कार्यक्षेत्र केवल AJMER होगा। जो भी आपको अगर केस करना है या कुछ भी करना है तो उसके लिए आपको AJMER कोर्ट से करना होगा। राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा की अधिकारिता केवल समन्वयक राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा, राजीव गांधी विद्या भवन, माध्यमिक शिक्षा board colony, civil lines Ajmer की है। अभ्यर्थी को अपने आवेदन पत्र के साथ निम्नांकित प्रारूपों में घोषणा भरनी होगी। अगर आप गलत, आपको कोई भी कानूनी विवाद के संबंध में स्पष्टीकरण देना है या कुछ करना है तो आपको इस तरह का फॉर्म जो है आपको भरना होगा। ठीक है। और देखिए, मैं डाउनलोड किया हुआ आवेदन पत्र, घोषणा पत्र, शपथ पत्र एवं संबंधित दस्तावेज स्वयं के पास सुरक्षित रखूंगा रखूंगा जिनके कार्यालय द्वारा मांगाए जाने पर निर्देशानुसार जमा करा दूंगा या दूंगी। मेरे मूल दस्तावेजों का अंतिम सत्यापन नियुक्ति देने के वाली संस्था द्वारा किया जाएगा। यदि इसमें किसी प्रकार की त्रुटि या कमी अथवा कोई तथ्य गलत पाए जाते हैं तो इसकी संपूर्ण जिम्मेदारी मेरी होगी। मुझे यह जानकारी है कि मैं रीट में पात्रता प्राप्त करने के बावजूद संबंधित शिक्षक पाठ्यक्रम बीएसटीसी या बीएड समकक्ष पाठ्यक्रम REET 2017 परीक्षा परिणाम जारी होने तक उत्तीर्ण होने पर ही राज्य सरकार द्वारा भर्ती हेतु पात्र माना जाऊंगा या जाऊंगी। मैं इस तथ्य से भली भांति अवगत हूं कि मेरे किसी भी दस्तावेज का इस परीक्षा से पूर्व सत्यापन नहीं किया गया है। समस्त वांछित मूल्य दस्तावेज मैं नियुक्ति के समय नियुक्ता संस्था के समक्ष प्रस्तुत कर दूंगा या दूंगी। अभ्यर्थी का यहाँ हस्ताक्षर होगा, ठीक है। तो देखिए आपको अपना एक आवेदन द्वारा अभ्यर्थी द्वारा घोषणा करना है कि मैं, आपका जो नाम है, पुत्र, पुत्री या पत्नी, आपका पिता का नाम यहाँ लिख देना है। बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ठीक है। और अगर कोई आपको इसमें और कुछ जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और पूछ सकते हैं।